Welcome to my YouTube channel मैं Sunita Goyal cook with love में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ टमाटर की चोखे की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही टेस्टी और इजी तरीके से बनके तैयार होता है। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ हम एक स्टैंड लेंगे, उसको गैस के ऊपर रख देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। तीन टमाटर का इस्तेमाल किया है मैंने, तीन ही हरी मिर्च ली है। आप कम या ज़्यादा कर लें, जैसा आपको तीखा पसंद हो। टमाटर को हम पलट पलट के भून लेते हैं और उन्हीं के साथ हम लहसुन भी भून लेंगे। इसी तरह से बहुत ही इजी तरीके से भुन के तैयार हो जाते हैं ये। यहाँ हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, उसको भी बीच में मैंने कट कर दिया है, उसको भी भून लेते हैं साथ में। लहसुन भी भून लिया है हमने। टमाटर हमारे भुन के तैयार हो गए हैं। इनको हम एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद इन्हें हम छील लेते हैं। सारे टमाटरों का इसी तरह से हमें छिक्कल निकाल लेना है। लहसुन का, मिर्च का, प्याज का, सभी का छिक्कल हमें इसी तरह से निकाल लेना। बहुत ही आसानी से इनका छिक्कल निकल जाता है। मिर्च के ऊपर भी हल्का सा छिक्कल है, उसको भी हटा देते हैं। लहसुन का भी छिक्कल हटा लेते हैं। इसको एक साइड रख देते हैं। देखिए कितनी इजी तरीके से हमारा छिक्कल निकल गया है, प्याज का भी छिक्कल हटा के। और फिर हम इसको एक चॉपर की सहायता से इसको पीसेंगे। छिक्कल निकल चुका है इसके, प्याज का भी इसको बारीक कट कर लेंगे और चॉपर में ऐड कर देते हैं और इसको पीस लेते हैं। हमें मिक्सी का इस्तेमाल नहीं करना है। नमक स्वादानुसार ऐड करें। थोड़ा सा कुटा कुटा सा रहना चाहिए। चॉपर से परफेक्ट तरीके से ये बनके तैयार हो जाती है। ये देखिए, मैंने जैसे बताई थी ना, ठीक उसी तरह से ये बन गई है। चटनी को हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और हरी धनिया से इसको गार्निश कर लेते हैं। ट्राई ज़रूर करिए, मेरे तरीके से रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें।